हे हेलो एवरीबॉडी, दोस्तों एक वक्त था जहां पे Olymp trade ने फिक्स टाइम ट्रेडिंग एप्लीकेशंस की हिस्ट्री में first time ever UPI methods को इंट्रोड्यूस किया था, जहां पे जब आप डिपॉजिट करते थे आपको फ़ी कितना देना पड़ता था, इक्वल्स टू जीरो, यानी कोई फ़ी आपके नहीं लगती थी। जब आप विड्रॉ करते थे तब भी आपको जो फ़ी देना पड़ता था वो देना पड़ता था इक्वल्स टू जीरो, यानी कि सिंपल सी बात है भाई, आप डिपॉजिट करो, इंस्टेंटली विड्रॉ ले लो, जितना पैसा आपका डिपॉजिट में लगा है उतना ही पैसा वापस आपके बैंक अकाउंट में आ जाता था। दूसरी चीज़, डिपॉजिट इंस्टेंट था और विड्रॉ भी बहुत ही जल्दी मिल जाता था, विद इन 24 आवर्स आपको विड्रॉ मिल जाता था। लेकिन कुछ कारणों की वजह से Olymp trade में से UPI Methods को हटा दिया गया। उसके बाद अब आया है स्क्रिल में यूपीआई मेथड के द्वारा डिपॉजिट, यानी कि deposit in Skrill via UPI methods. किस हद तक ये सही है, हमें यूज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, सारी डिटेल्स इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाली है विथ प्रूफ। प्रूफ दिखाने वाला हूं आपको इस वीडियो के अंदर कि क्यों हमें स्क्रिल में UPI Methods को यूज नहीं करना चाहिए। तो वीडियो को लास्ट तक देखना बहुत ज्यादा जरूरी है आपके लिए। मैं अरविंद सिंह आपका स्वागत करता हूं Technical Avi यूट्यूब चैनल में। गाइस फर्स्ट टाइम हो चैनल पे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, किसका वेट करो यार, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन का प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। दूसरी चीज, Telegram पे ज्वाइन नहीं हुए हो या लेटेस्ट अपडेट्स आपको Telegram पे ही मिलती हैं, अभी ज्वाइन हो जाओ, लाइक करो वीडियो को और देखने के बाद कमेंट भी कर देना। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अभी आप हैं मेरे पीसी के स्क्रीन पे, यहाँ पे आप मेरा लाइव अकाउंट लॉगिन देख पा रहे हैं Olymp trade में। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने डिपॉजिट के मेथड पे किया है क्लिक। जैसे ही मैं डिपॉजिट के मेथड पे क्लिक करूंगा, एक नया इंटरफेस आपको पता है यहाँ पे ऑफकोर्स खुलने वाला है। नए इंटरफेस में मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं चूज करूंगा स्क्रिल का मेथड कि मुझे आ, कैसे मैं यूज कर सकता हूँ। देखिए यहाँ पे हंड्रेड यूएसडीटी में मैंने आ, यानी हंड्रेड यूएसडी पे मैंने क्लिक कर दिया, तो यहाँ पे क्या क्या विड्रॉ, क्या क्या डिपॉजिट के मेथड्स मुझे मिल जाते हैं। यहाँ पे मुझे मिल रहा है बैंक कार्ड से डिपॉजिट, यानी वीज़ा और मास्टर कार्ड से। दूसरा जो मेथड मुझे मिल रहा है स्क्रिल, तीसरा यूपीआई का एक मेथड आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, और चौथा नेटलर। पहले जो यूपीआई का मेथड यहाँ पे दिखता था आपको, यानी कि लगभग 10 से 15 दिन पहले यहाँ पे जो यूपीआई का मेथड था उस पर जब आप क्लिक करते थे तो आपको काफ़ी सारे इंटरफेस यहाँ पे मिल जाते थे। अब मैंने यूपीआई को देखिए जैसे ही सेलेक्ट किया और जैसे ही मैंने नेक्स्ट किया तो यहाँ पे मुझे गूगल पे का इंटरफेस नहीं मिल रहा है, मुझे पे करने का इंटरफेस नहीं मिल रहा है कैश फ्री को किसी भी तरीके से, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो मेरे पास इंटरफेस आ रहा है वो ये आ रहा है कि पहले मुझे रजिस्टर करना पड़ेगा स्क्रिल, स्क्रिल में, और स्क्रिल में रजिस्टर करने के बाद मैं स्क्रिल में डिपॉजिट कर सकता हूँ वाया यूपीआई। तो स्क्रिल में मुझे यूपीआई से डिपॉजिट करना पड़ेगा, फिर मुझे स्क्रिल वॉलेट को लिंक करना पड़ेगा Olymp trade से, और Olymp trade से मैं स्क्रिल वॉलेट को लिंक करूंगा, उसके बाद मैं डिपॉजिट कर पाऊंगा इजीली, ठीक है। मतलब देखिए यार मुश्किल नहीं है, लेकिन क्यों नहीं यूज़ करना ये आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पे ना मैंने स्क्रिल अकाउंट में मैंने ऑटोमेटिक मैंने पहले ही लॉगिन किया हुआ है अपने स्क्रिल अकाउंट में। Skrill डॉट कॉम पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे आप अपना स्क्रिल अकाउंट बना सकते हैं, और अगर आप डाउट में हैं कि कैसे करना है तो देखो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप गाइड भी आपको मिल जाएगा, और अगर आप चाहें तो आप डायरेक्टली रजिस्टर भी कर सकते हैं स्क्रिल के साथ। देखिए यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप सारी गाइड मिलती है, वो भी स्क्रीनशॉट के साथ कि आपको कैसे करना है, ठीक है। तो इसकी ज़रूरत नहीं है, फिलहाल आपको बता देता हूँ कैसे। तो देखिए यहाँ पे आप स्क्रिल पे जाओगे, डिपॉजिट पे क्लिक करोगे अपने अकाउंट में, तो देखिए नीचे जब जाते हैं ना, यहाँ पे एक यूपीआई का ऑप्शन आपको मिल रहा है, जहाँ पे फीस कितनी लिखी है, 2.5%, ठीक है। कोई बात नहीं यार, 2.5% बंदा दे ही देगा, लेकिन उसके बाद देखते हैं। यहाँ पे जितने भी मेथड्स दिख रहे होंगे आपको, सब में 2.5% की फीस है। लेकिन इतना बता देता हूँ, इनमें अगर आप आगे चलोगे ना, यानी कि अगर आप नेटलर में डिपॉजिट करोगे, बिटकॉइन में डिपॉजिट करोगे, तो यही ये ऐसा नहीं है कि देखो नेट बैंकिंग के थ्रू भी आप कर सकते हो इंस्टेंटली, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे मेथड्स में यही चीज़ होने वाली है जो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। हर एक मेथड वेरी करेगा अलग अलग, ठीक है। तो यहाँ पे यूपीआई पे मैंने क्लिक किया डिपॉजिट नाउ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मुझसे पूछ रहा है, ठीक है यूपीआई का मेथड, ओके मैंने यहाँ पे नेक्स्ट कर दिया। जैसे ही मैं नेक्स्ट करूँगा मुझसे अमाउंट पूछेगा, मैक्सिमम अमाउंट मैं 44,000 यहाँ पे पे कर सकता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि मुझसे सिक्योरिटी रीजंस की वजह से वापस लॉगिन मांग रहा है, ठीक है मैं वापस लॉगिन कर देता हूँ भाई, कोई दिक्कत नहीं है। सो गाइस सिक्योरिटी रीजंस की वजह से इन्होंने मुझसे वापस लॉगिन करवाया अपने अकाउंट में स्क्रिल ने। चलो अच्छी बात है, सिक्योरिटी तो होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखेंगे आप 44,000 मैक्सिमम मैं डिपॉजिट कर सकता हूँ। तो मैं कितना डिपॉजिट करूँगा अभी, 20,000 रुपीज़। तो 20,000 यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया है। और अब यहाँ पे मुझसे जो है पैन कार्ड मेरा मांगेंगे, तो यहाँ पे मैं पैन कार्ड की डिटेल्स जो है वो फिल कर देता हूँ। सो गाइस जैसे ही मैंने पैन कार्ड की जो डिटेल्स है वो फिल करके नेक्स्ट बटन पे क्लिक किया, ये पेज मेरे सामने खुल के आ जाता है। तो यहाँ पे देखेंगे आप समरी क्या है हमारे डिपॉजिट की, 20,000 INR UPI के थ्रू मैं डिपॉजिट कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक प्रोसेसिंग फी मुझे देनी पड़ रही है 2.5%। चलिए यार, जब आप 20,000 पे कर रहे हो ना, यानी 20,000 डिपॉजिट कर रहे हो, तो चलो 500 रुपए की तरफ कोई नहीं देखता कि 500 रुपए तो चलो दे ही देंगे। तो हमारा टोटल कितना हो जाता है, 20,500। अब इसको मैं कंफर्म कर देता हूं। देखिएगा इस वीडियो को स्किप मत करना, अभी थोड़ा सा पार्ट बाकी है और आपको समझ आएगा कि क्यों मैं कह रहा हूं कि स्क्रिल में यूपीआई मेथड को यूज मत करो, ठीक है। क्यों मैं कह रहा हूं ये आपको समझ आने वाला है, अभी अभी समझ आएगा इसी एक इंटरफेस पे। और उसके बाद लाइक जरूर कर देना जैसे आपको समझ आ जाए ना कि ये क्यों वीडियो मैंने बनाई है। देखिए सो भाई यहाँ पे पूरा कच्चा चिट्ठा खुल के आता है कि हमें क्यों नहीं करना। यहाँ पे देखेंगे आप, यहाँ पे आपको पे कितना करना है, 25,693 रुपीज। क्यों भाई, क्यों? जब मैंने सेलेक्ट किया है 20,000 रुपीज मुझे पे करना है, जब मैंने सेलेक्ट किया है 20,000 रुपीज मैं डिपॉजिट करना चाहता हूं, तो यहां पे मैं पच्चीस हजार छह सौ तिरानवे रुपए क्यों डिपॉजिट करूं भाई? अगर पांच सौ रुपए, पांच सौ रुपए तुम्हें प्रोसेसिंग फीस लेनी है तो ले लो, किसने मना किया है। लेकिन यहां पे 25,000 का मतलब तुम तो यार मेरे से लगभग लगभग पांच हजार छह सौ रुपए ले रहे हो यार। पांच हजार छह सौ भी किस बात के, पांच हजार सात सौ रुपए तुम लोग बीस हजार रुपए पे प्रोसेसिंग फी ले रहे हो या कुछ भी ले रहे हो, तो मैं क्यों पे करूंगा यहां पे? Why I should go with this option?
जब मेरे पास वीज़ा कार्ड से डिपॉजिट करने का ऑप्शन है, मास्टर कार्ड से डिपॉजिट करने का ऑप्शन है, तो मैं ये ऑप्शन क्यों चुनूं? मतलब आ, सिंपल सी बात है भाई, पाँच या पाँच हज़ार सात सौ रुपये मैं एक्स्ट्रा दूंगा बीस हज़ार डिपॉजिट करने में, तो किसी को एक लाख डिपॉजिट करने होंगे वो कितना एक्स्ट्रा देगा? आ, भाई ये हो क्या रहा है यार, समझ नहीं आया मुझे जब मैंने देखा। और चलिए जिसको करना भी है तो आप देखेंगे आप यूपीआई पे क्लिक करना है, अपना यूपीआई आईडी डालना है, वेरीफाई करना है, आप क्यूआर कोड को भी स्कैन कर सकते हो और उसके बाद आप पे कर सकते हो कैश फ्री से, ठीक है। मतलब सिंपल सी बात है, आप इसके बाद आप पे कर सकते हो इतना पैसा और आपके अकाउंट में कितना आएगा, आपके अकाउंट में आएगा ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। जितना ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का जितना डॉलर बनता है ना, वो आप डिपॉजिट कर सकते हो स्क्रिल के थ्रू, ठीक है। तो भाई आ, मुझे लगा कि ये चीज़ आपको बतानी चाहिए कि यार कोई फायदा नहीं है इतना प्रोसेसिंग फी देके फालतू में। वेट करो कि यूपीआई मेथड वापस कब इंट्रोड्यूस होता है Olymp trade के अंदर। और एक चीज़ और बता देता हूँ यार, अगर आप स्क्रिल से डिपॉजिट करना चाहते हो ना तो आप करो बेशक, ठीक है, कोई आपको मना नहीं करेगा। वीजा कार्ड से कर सकते हो, मास्टर कार्ड से कर सकते हो, लेकिन बस मैं मना जो कर रहा हूँ ना वो इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आप इतना ज़्यादा प्रोसेसिंग फी देने का कोई फायदा नहीं है आपको, ठीक है। तो आप बाकी सारे मेथड से कर सकते हो, ऐसी बात नहीं है कि आप नहीं कर सकते, लेकिन ये जो मेथड है ये थोड़ी दिनों के लिए स्किप करो, जब तक यूपीआई इंट्रोड्यूस नहीं हो जाता Olymp trade में तब तक और सारे मेथड्स को यूज करो। स्क्रिल में डिपॉजिट करो अपने मास्टर कार्ड से, वीजा कार्ड से, लेकिन यूपीआई से नहीं। इतनी ज्यादा प्रोसेसिंग फी देने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। गाइज उम्मीद करूंगा वीडियो पसंद आई होगी, प्रूफ देख के मजा आ गया होगा, लाइक आपने कर दिया होगा, Telegram पे आप ज्वाइन हो गए होंगे और फर्स्ट टाइम हो चैनल पे तो मेक श्योर that subscribe आपने कर दिया होगा। गाइज मुलाकात करेंगे और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching this video till the end.